Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आपके पास अगर हार्ड डिस्क है लैपटॉप वाली तो आप उसे केसिंग में इंस्टॉल करके उसे आसानी से एक्सटर्नल कैसे बना सकते हैं। तो उसी के बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे इसे फिट करना है। बहुत ही आसान है। आप देख सकते हैं केसिंग के साथ आपको ये चीज़ आता है। एक तो केसिंग हो गया, इसके साथ छोटे-छोटे दो स्क्रू आते हैं और इसके अंदर एक डेटा केबल होता है यूएसबी का और एक स्क्रू ड्राइवर छोटा सा। ठीक है, तो देखते हैं कैसे कैसे करते हैं इसे। अब इसे ओपन करते हैं केसिंग को। केसिंग के अंदर ही हमारा वो जो किट होता है जिसमें यूएसबी हमारा लगता है और हार्ड डिस्क जिसमें इंस्टॉल होता है वो इसी के अंदर है। देख सकते हैं ये बाहर से हमें दिख रहा है। तो एक तरफ तो है यूएसबी लगाने का, ये बाहर की साइड होगा। ठीक है, इसे हम फिट कर लेते हैं। देख सकते हैं फिट कर लिया मैंने। अब इसमें जो है हार्ड डिस्क को इंसर्ट कर देना है। ठीक है, इसमें देख सकते हैं इसका जगह बना हुआ है, बस आप इसे लगाएंगे आसानी से ये लग जाएगा। तो लगाते हैं इसे। ये लग गया बिल्कुल सही प्रॉपर। अब इस केसिंग के अंदर जो है जो बॉक्स टाइप का है उसके अंदर इसे फिट कर देना है और कुछ नहीं करना है। और दोनों साइड से इसे जो है स्क्रू से टाइट कर देना है। ठीक है, देख सकते हैं ये फिट हो गया आसानी से। थोड़ा सा आपको एडजस्ट करके करना पड़ेगा, कहीं फंसेगा ये। तो अब दोनों साइड में देख सकते हैं जगह है इसका वो स्क्रू लगाने के लिए। तो स्क्रू देखते हैं कहाँ पे है। ये रहा स्क्रू हमारे पास। ये स्क्रू को जो है दोनों साइड में ये जो है हार्ड डिस्क को पकड़ के रखता है। ठीक है, तो इसे हम लगा देते हैं आसानी से, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसे लगाने में। ये लग गया हमारा। दूसरी साइड में भी उसी तरह से लगा दें। तो ये केसिंग बहुत ही सस्ता है। ये अमेज़ोन से मैंने इसे ख़रीदा था लगभग तीन सौ रुपये का। तो अगर आपको भी इसे बाय करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं। अब ये हमारा जो है रेडी हो गया है। अब इसे लैपटॉप में हम टेस्ट करके देखते हैं। तो ये पाँच सौ जी बी का हमारे पास हार्ड डिस्क था, ये एक्सटर्नल स्टोरेज अब मेरा बन गया है ये। अब मैं इसे लगा के दिखाता हूँ आपको। ये मैंने इसमें लगा दिया, आप देख सकते हैं। अब मैं लैपटॉप में दिखाता हूँ आपको, ये ऑटोमेटिक अपने आप ही इसका ड्राइव ओपन होने लगेगा। तो देख सकते हैं इसमें लाइट भी आ चुकी है। ठीक है, लाइट ब्लिंक हो रही है, देख सकते हैं आप, यानी कि इसमें पावर आ चुका है। और लैपटॉप में भी देख सकते हैं हमारा एक ड्राइव खुल चुका है, देख सकते हैं। तो बस ये काम करना शुरू कर दिया। इसमें बहुत सारे पार्टीशन बने हुए थे तो इसलिए ढेर सारे पार्टीशन इसमें दिखेंगे अभी। अगर मैं माई कंप्यूटर खोलूं तो इसके अंदर आपको दिखाई देगा बहुत सारे यहाँ पे ड्राइव्स बन गए हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.